हे फ्रेंड्स, तो क्विक अपडेट में बात करें टाइटल के अकॉर्डिंग काफी मेजर अपडेट के बारे में, जो कि यहाँ थोड़ी लेट है, लेकिन जो भी हो बात करनी तो बनती ही है कि असल में मैं यहाँ पर बात वार्नर ब्रदर्स डिस्कवरी या फिर कह लो वार्नर ब्रदर्स और लेजेंडरी स्टूडियो के ब्रेकअप की कर रहा हूँ, जिन्होंने अब आगे आने वाले प्रोजेक्ट की डील पूरी तरीके से वार्नर ब्रदर्स के साथ तोड़ दी है। जिन दोनों ही कंपनी का टीम अप कई सालों से चला था, जिसके अंडर रहकर उन्होंने एक से एक फिल्में बनाकर फैंस को सर्व की थी। लेकिन इस पर फैंस को फिलहाल तो अभी ज्यादा बिल्कुल भी कंफ्यूज नहीं होना चाहिए, क्योंकि लेजेंडरी वालों की तरफ से कंफर्मेशन मॉन्स्टरवर्स से लेकर डून के बन रहे यूनिवर्स को लेकर दे दी है कि उस यूनिवर्स को वो लोग फिलहाल तो बिल्कुल भी हाथ नहीं लगा रहे। यानी वार्नर ब्रदर्स डिस्कवरी उन यूनिवर्स पर चाहे तो तब तक फिल्म बना सकता है जब तक वो लोग थक नहीं जाते, या फिर सिंपली कहूँ बॉक्स ऑफिस पर नंबर काफी ज्यादा अच्छे गिरते रहे तो, क्योंकि सब कुछ डिपेंड करता है उससे ही। जिस दिन वो कम हुए तो इस फिल्म की भी डील यानी कि इसके यूनिवर्स की डील पूरी तरीके से टूटकर पूरी तरीके से लेजेंडरी स्टूडियो के अंडर आ जाएगी, जो डेफिनेटली मैं दिल से कह सकता हूँ कि वो लोग यूनिवर्स के साथ यानी कि वार्नर ब्रदर्स के साथ रहकर बिल्कुल भी कंटिन्यू नहीं करना चाहते थे। लेकिन डील तो डील होती है, जिससे कि अब उन्होंने पूरी तरीके से वार्नर ब्रदर्स से किनारा कर लिया है कि वो लोग बाकी दूसरे कंटेंट वार्नर ब्रदर्स डिस्कवरी के साथ मिलकर नहीं बनाएंगे, क्योंकि अब ये डील नहीं प्राइम वालों ने कैच नहीं की बल्कि सोनी वालों के अंडर आ गई है। जी हाँ, Sony Pictures जो स्टूडियो आजकल कई बड़े बड़े डिसीजन ले रहा है, चाहे वो डिसीजन स्पाइडरमैन के यूनिवर्स को क्यों ना हो, जिसमें अब उनकी ये रहा फिलहाल तो Legendary Pictures के साथ आगे बढ़ेगी, जिनमें मैं आपको बता दूं Pokemon, Warcraft, Enola Holmes, Sucker Punch, Hangover 300 और क्लैश ऑफ टाइटन जैसी फिल्में आती है, जिसे लेकर हो सकता है कि सोनी वाले काफी ज्यादा इंटरेस्टेड रहे। लेकिन अब मेरी इन बातों को लेकर आप बिल्कुल भी ज्यादा सीरियस मत हो जाना, क्योंकि अभी के लिए तो बस ये डील हुई है, कोई बाकी फिल्मों की ऑफिशियल अनाउंसमेंट नहीं, जिसकी ऑफिशियल अनाउंसमेंट का हमें वेट करना चाहिए। बाकी अब फिर क्या बनता है आपका टेक जो आप मुझे कमेंट में लिखकर बता सकते हो, क्योंकि इस क्विक अपडेट में इतना ही। बाकी मैं हूं अजीज, मिलूंगा आपसे जल्दी दूसरी किसी वीडियो में। Till then bye.